Hello friends, welcome to my channel Friends, आज़ के इस وीडियो में आप चानेंगे कि Pregnancy के आठवे महने में आपको किन बातों का खास खयार रखना है और कौन कौन सी गलतियां आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है ताकि आपकी healthy pregnancy हो सके और pre-mature delivery ना हो तो वीडियो को अन तक जरूर देखें कई बार महलाओं से गलतियां हो जाती है, जैसे कि पीट के बल सोना, जैसा कि आपको पता है कि प्रेग्नेंसी के आठ में महिने में आपके गर्भाशे का आकार और शिशु का आकार काफी ज़दा बढ़ जाता है, जिसकी वज़़ा से महला के पीट पर दबाव पड़ता है, और इसी वज़े से कई बार महला पीट के बल सोने लगती है। ताकि उनको पीट के दर्द में थोड़ा आराम मिल सके लेकिन ये उनके और उनके शिशुदोनों के लिए मुसीबते खड़ी करने लगता है। तो ऐसे में आपको हमेसा लेफ्ट हैंड साइड यानि की बाय करवट होकर ही सोना चाहिए। क्योंकि इससे आपके बच्चे को भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन भी मिलता है और गर्भ नाल के जरिये बलड सर्कूलेटिसन भी काफी अच्छा रहता है। वहीं पीट के बड़ लेटने से आपके पीट पर और भी ज़दा दबाव पढ़ने लगता है और आपके बौडी तक भी ऑक्सीजन का फ्लो बहुत कम हो जाता है जिससे बचे को प्रॉबलम होने लगती है। आपके डिलिवरी में भी प्रॉबलम होगी। इसके अलावा आपको ये धियान रखना है कि आप प्रेगनेंसी के आट में महने में कोई भी डांस ना करे या फिर कोई ऐसे एक्सरसाइज ना करे जिसमें आपको जंप करना पड़ता है क्योंकि ऐसा करने से आपका बच्चा नीचे की तरफ खिसक सकता है और आपके नॉर्मल डिलिवरी में कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं। चौथा आप ऐसा कोई भी काम ना करे जिससे आपके पेट पर दबाव पड़े। बतलब आपको इस टाइम बैट कर पोचा नहीं लगाना है बैट कर कपड़े नहीं धोने है क्योंकि अगर आपके पेट पर दबाव पड़ता है तो आपको लेवर पेन आ सकते हैं और आपके नॉर्मल डिलिवरी प्री में बदल सकते हैं। इसके अलावा आप ट्रेवल को अवोईड करें। क्योंकि ट्रेवल करते वक्त आपको एक ही पोजिशन में बैटना पड़त जटके से ना उठें और कभी भी जटके से ना मैठें। क्योंकि ऐसा करने से आपके शरीर की जो नसे होती है वो खीच जाती है जो आपके लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर आप इन बातों का ख्याल रखती है तो आपको आठवे महने में कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं आएंगे तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आए तो लाइक शेयर करें चैनल को भी सब्सक्राइब करें मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में अपना खास ख्याल रखें बाई